जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है अय्यूब की पुस्तक, उसका तेईसवां अध्याय और उसका दसवां, ग्यारहवां और बारहवां वचन। वचन कहता है, परंतु वो मेरा चाल चलन जानता है, जब वो मुझे परख चुकेगा मैं सोने के समान निकलूंगा। मेरे पैर उसके पथ पर स्थिर रहे हैं, मैं उसी के मार्ग पर बिना मुड़े चलता रहा हूं। मैं उसके होठों की आज्ञा से हटा नहीं हूं। मैंने उसके मुंह के वचनों को अपने दैनिक भोजन से भी अधिक बहुमूल्य जाना है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन अद्भुत है। वचन हमें क्या बताता है? कौन कह सकता है इस तरह? कौन अपना बखान इस तरह से कर सकता है? सिर्फ वही जो जानता हो कि वो परमेश्वर से कितना प्यार करता है। अय्यूब जानता था कि वो खरा है, अय्यूब जानता था कि वो धर्मी है, अय्यूब जानता था कि वो पूरी तरीके से पवित्र है और परमेश्वर के योग्य है। और अय्यूब की किताब में हम जब पढ़ते हैं तो हम जानते हैं कि परमेश्वर भी उसे जानता है और परमेश्वर भी उसको प्यार करता है क्योंकि वो धर्मी है। लेकिन अय्यूब की पुस्तक में हम एक चीज़ पाते हैं और वो ये है कि धर्मी के घर में संकट क्यों आता है, धर्मी के जीवन में संकट क्यों आता है। और अय्यूब की पुस्तक हमें बताती है कि धर्मी के जीवन में संकट इसलिए आता है ताकि परमेश्वर की योजनाएं काम कर सकें आपके जीवन में। आप जिसे संकट समझते हैं वो संकट नहीं है, वो परमेश्वर की योजना काम कर रही है आपके जीवन में। दमिश्क में पौलुस की आंखें चली गईं, तीन दिन तक पौलुस देख नहीं सका। परमेश्वर की योजना काम कर रही थी पौलुस के जीवन में। परमेश्वर पूरी तरीके से अंतःकरण से, पूरी तरीके से अपने ज्ञान की ज्योति उसके अंदर उड़ेल रहा था, इसलिए वो तीन दिन तक न देख पाया न खा पाया। वो सिर्फ स्तब्ध रहा। उसने, उसने सिर्फ ये जाना कि कोई है जो मुझे बना रहा है। मेरे भाई, मेरी बहन, हमें भी हमेशा ये जानना है, अपनी आजमाइशों में, अपनी परीक्षाओं में ये जानना है, ये महसूस करना है कि परमेश्वर ही हमें बना रहा है। ये ज़रूर परमेश्वर की योजना है जो हम इस समय आजमाइश महसूस कर रहे हैं, हम इस समय अपने जीवन में परीक्षा ज़रूर महसूस कर रहे हैं, लेकिन परमेश्वर की योजना मेरे जीवन में काम कर रही है और वो योजना हानि की नहीं है, लाभ की है। हमारे जीवन में आजमाइशें, हमारे जीवन में परीक्षा परमेश्वर की योजनाओं का, योजनाओं के लिए एक संकेत है, क्योंकि हम धर्मी हैं, क्योंकि हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं, क्योंकि हम परमेश्वर के रास्ते पर चलते हैं। हमारी सेविकाई हो सकता है हमारी सेविकाई में कुछ बाधाएं हैं, हो सकता है हम जब कलीसिया चला रहे हैं कहीं से फंड्स वगैरह ना आए, लेकिन कोई बात नहीं, परमेश्वर की योजना है हमारे जीवन में। हमें उत्साह, अपने आप को, हमारे उत्साह को कम नहीं होना चाहिए। हमारे उत्साह हमेशा हमारे साथ रहना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं कि परमेश्वर की योजना हमारे जीवन में काम कर रही है। इसलिए मेरे दोस्तों, हमें हमें अपने उत्साह को कम नहीं करना है। इसलिए वो कहता है कि हम अनुग्रह के सिंहासन के सामने अपने साहस के साथ हमेशा खड़े रहें, क्योंकि वो अनुग्रह के सिंहासन पर विराजमान है, वो जीवित है और वो हमसे प्यार करता है। हालेलुया। उसका प्यार अद्भुत है, उसका प्यार निराला है। जब वो हमें कीचड़ में से निकालकर, दलदल के कीचड़ में से निकालकर ऊंचाई पर खड़ा करके चट्टान पर स्थिर कर सकता है, तो वो क्या हमें इस आजमाइश से नहीं निकालेगा? निकालेगा। लेकिन परमेश्वर की योजनाएं हमें समझनी है मेरे भाई। परमेश्वर आपको रूप देना चाहता है, परमेश्वर आपको बनाना चाहता है, इसलिए हमें डरना नहीं है। कोई भी आजमाइश हमें डरा नहीं सकती, कोई भी परीक्षा हमें डरा नहीं सकती। हमें परमेश्वर दृढ़ करना चाहता है, आने वाले समय के लिए हमें बनाना चाहता है, आने वाले मौसम के लिए हमें पूरी तरीके से युक्त करना चाहता है, हमें अपने योग्य बनाना चाहता है। हो सकता है कोई कमी हमारे अंदर हो, हो सकता है कोई बात हमारे अंदर ऐसी रही हो जो परमेश्वर चाहता है कि हम उसको बदल दें। इसलिए धन्यवाद परमेश्वर का कि परमेश्वर की योजनाएं हमारे जीवन में काम कर रही हैं। रबाका है, ललाका है, बकंदो शकलारिया। इसलिए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तू महिमा और आदर के योग्य है, तू जैसा कोई नहीं पिता परमेश्वर, तू हमें बना परमेश्वर, तेरी योजनाएं हमारे जीवन में काम करें। हम ये चाहते हैं परमेश्वर, हम ये चाहते हैं परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद। आइए हम समय प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर धन्यवाद तेरी उपस्थिति के लिए, धन्यवाद तेरी योजनाओं के लिए, धन्यवाद तू हमसे प्यार करता है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।